इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 1 अपरेल 2023 विश्वास की गोशना मैं गोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं अपने जीवन पर ईश्वर के अविश्वस्तनिय आशिरवात की गोशना करता हूँ मैं इश्वर की दयालूता का एक विस्पोट देखता हूँ अच्चानक व्यापक व्रदी मैं इश्वर के महानता का अनुभव करता हूँ यह मुझे उस इस्थर तक ले जाता है जितना मैंने कभी सपने भी नी देव सोचा था यह मेरी गोशना है दिवे स्वास्त की स्विकारूती मेरा जीवन परमेश्वर के वचन के कृपाओं और वास्तविक्ताओं का प्रकटिकरण है मैं बिमारी, रोग, शैतान और इस दुनिया के विवस्थाओं पर विजई रूप से जीता हूँ मैं अलोक एक जीवन जीता हूँ हामारे प्रभु येशु के नाम में विजई, महिमा, शान्ती और प्रभुता का जीवन आमेन मेरे पास वही होगा जो मैं कहूंगा येशु के नाम में योहन चौदा तेरा मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ मैं इश्वर और मानव जाती का क्रपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ ना कि जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दरबार में ताड के पेड की तरह फलता हूँ और हर मौसम में प्रचूर और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वे येश्यू के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम में काम कर रही है मैं मसी येश्यू में हर आध्यात्मे का अशिरवात का प्राप्त करता मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को निर्देश देती है मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा इसपष्ट और व्यक्त होता है मैं आपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं मैं आपने मनोभाव से बात करता हूं परिपून बनो मसी के मनोभाव की तरह और मैं तुम्हें ईश्वर के वचन से संड्रेखित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशी और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किड़नी, लीवर और अगनाश्य को पून्ता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़ियां, जोड, काटेलेज, संड्रेकित, मजबूत और द्रड हैं मेरे पूरे उपरी और नीचले अंग उतकश रूप से कारे करते हैं मेरी आँखे सपश रूप से और पूरी तरीके से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तुचा एक नवजाच, शिशु और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और सुष्थ है मेरे बालों की रोम कस गए हैं मैं अपने बालों को इस्थिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां व्रद्दी की अवशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड़ियां और तंतरी का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्त मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्य में है और अपने इसकारियों को सामान्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंतर निगले गए सभी खादे प्रदार्तों को पचाने अशोशित करने और आत्मसाद करने में सक्षम है और चया पच्चय अप्शिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शिथिलता, गपशप, आलस्य, अधिक नींद, सुस्ती और बाद देखारी खरीदारी में सभी प्रकार के वैसनों शराब, निकोटी, इन, ड्रग्स, दुधातुमान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूं और मसी की आग्याकारिता में लेता हूं जैसा येशू, वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वैं मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खादे प्रदार्तों, धूल, जानवरों, आदी अलरजी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन्तंत्र प्रयाप्त मात्रा में और अच्छी गती शिलता वाले शुकराणूं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन्तंत्र समय पर अंडे की कोशी का आउप का उत्पादन कर रहे है जनम तक ब्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशी का पूर्टा में कारे करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कारे करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येशु के नाम में मना करता हूँ आमेन मेरा संपूं मानो शरी रचना विज्यान चया पचे और शरीर ट्माम आदे और मसी अशु में परिपूर है पृत्र आद्मा अश्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूँ की मैं जानता हूँ शलूम